हेलो गाइस, आप सभी का bala ki rasoi यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। आज की रेसिपी है फ्रूट चाट बनाना। तो आइए बिल्कुल आसान तरीके से हम फ्रूट चाट बनाएंगे। फ्रूट चाट बनाने के लिए ये हमने फ्रूट्स लिए हैं। ये हमने केला लिया है, दो केले को हमने बारीक टुकड़ों में कट कर लिया है। और ये मैंने पपीता लिया है, इसको भी मैंने छीलकर बारीक टुकड़ों में कट कर लिया है। एक एप्पल लिया है, इसको भी मैंने बारीक कट कर लिया है। और ये मैंने एक ही मैंने अनार लिया है, इसके दाने निकाल लिए हैं। और ये मैंने थोड़े से ग्रेप्स लिए हैं आधी कटोरी। और ये एक चम्मच हमने चटनी ली है, ये मैंने घर पे ही तैयार करी हुई चटनी है। और ये एक नींबू का रस, एक चम्मच मैंने बूरा ली है। और ये मैंने आधा चम्मच चाट मसाला लिया है। और आप मेरी ये चटनी की वीडियो मेरे चैनल पर bala ki rasoi में देख सकते हैं। और ये मैंने चाट मसाला लिया है आधी चम्मच। तो आइए बनाते हैं, फ्रूट चाट बनाते हैं। ये मैंने एक बाउल लिया है, बिल्कुल सिंपल तरीके से हम फ्रूट चाट बनाएंगे। अब मैं ये सारे फ्रूट को इसमें डाल दूंगी। साथ ही मैं इसमें ये ग्रेप्स भी डाल दूंगी। आप फ्रूट अपने हिसाब से ले सकते हैं, जो आपको पसंद हो वो फ्रूट ले सकते हैं। अब मैं इसमें ये चाट मसाला मिला मिक्स कर दूंगी और साथ ही मैं इसमें ये बूरा डाल दूंगी। एक नींबू का रस लिया है, ये भी इसमें डाल दूंगी मैं। और ये मैंने चटनी ली है एक चम्मच, ये चटनी भी इसी में डाल दूंगी। इसे मैं अच्छे से मिक्स कर लूंगी। ये बिल्कुल झटपट से बनकर तैयार हो जाती है फ्रूट चाट। और ये हमारी फ्रूट चाट अच्छे से मसाले इसमें मिक्स हो चुके हैं। अब मैं इसमें थोड़ा सा भुना हुआ जीरा डालूंगी। ये मैंने चौथाई चम्मच भुना हुआ जीरा लिया है। और ये हमारी चाट बनकर तैयार हो चुकी है।
अगर हमारी वीडियो आपको अच्छी लगी तो लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करना ना भूलें। धन्यवाद।